नमस्कार, प्रणाम। मैं पुरुषोत्तम कुमार, आप देख रहे हैं हमारा कार्यक्रम पैसों की बात। पैसों की बात कार्यक्रम के इस अंक में हम बात करेंगे एक ऐसे कॉइन की, हो सके आप इस कॉइन को जानते भी हों, लेकिन मैं आपको बताता हूं, ये हमारा काम है कि नए नए कॉइन्स को लेकर आपके बीच में मैं आऊं। तो आज हम बात करेंगे Siacoin, SIACOIN coin. इसको हम शॉर्ट फॉर्म में जानते हैं, SC के माध्यम से भी जानते हैं। आज इस कॉइन पे बात करने से पहले मैं आपको दो बातें बता देना चाहता हूं कि आप लगातार हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे आप टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ ज्वाइन करने के लिए एक छोटा सा तरीका है, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे और वहां से आप वीडियो इस टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन करके आप हमसे जुड़ सकते हैं। दूसरी बात यह है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे इस चैनल को लाइक कर लीजिए और बेल बटन को दबा दीजिए। हम कार्यक्रम को बढ़ाते हुए जो हम आज आपको बताने जा रहे हैं Siacoin पे आज हम बात करेंगे। इससे पहले हम सर का स्वागत करते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
जी पुरुषोत्तम जी नमस्कार दर्शकों।
सर, आज हम Siacoin SC के बारे में जानेंगे। हम हमारे दर्शकों को आप ये बताइए कि Siacoin में कैसे इन्वेस्ट किया जाए, इसके सप्लाई क्या है, इसके बैकग्राउंड क्या है, और हम ये भी जानेंगे कि आने वाले 2022 के अंत तक इसके क्या वैल्यूज होने वाले हैं, इसमें क्या क्या और एड ऑन्स होंगे, क्या क्या फायदे देंगे। तो इन सारे बातों पर बात करते हुए सर प्लीज हमारे दर्शकों को बताइए कि Siacoin में हमारे इन्वेस्टर्स, हमारे लोग, हमारे दर्शक अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उन्हें बेसिक्स चीजें वो कौन कौन सी हैं जो इनको जानना जरूरी है।
जी पुरुषोत्तम जी, तो आज दर्शकों हम Siacoin के बारे में बात करेंगे, जिसे SC के नाम से भी जाना जाता है।
जी
तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, सबसे पहले हम इसका सप्लाई डिस्कस करेंगे, जो कि जिसको जान लेना हमारे दर्शकों के लिए बहुत ज़रूरी है।
जी हाँ, जी हाँ, हाँ जी,
तो इसका जो टोटल सप्लाई है वो अनलिमिटेड है और इसका जो सर्कुलेटिंग सप्लाई है वो है 4919 करोड़ Siacoins, 4919 करोड़ Siacoins मार्केट में सर्कुलेट कर रहे हैं।
जी जी जी, ओके, जी
और supply yet to hit market जो है, अगर हम उसकी बात करें तो वो अननोन हो जाता है, क्योंकि इसका जो टोटल सप्लाई है वो अनलिमिटेड है।
जी,
और दूसरा जो सबसे जो महत्वपूर्ण जो पार्ट होता है या जो पॉइंट होता है जो हमें देखना चाहिए वो है मार्केट कैपिटलाइजेशन में इसका रैंक।
रैंक क्या है?
जी, तो Siacoin की जब हम बात करते हैं तो इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन में रैंक है वो है 123, जो कि एक ठीक ठाक रैंक, अच्छा रैंक बनता है जी।
जी, क्यों नहीं, जरूर
और अगर हम अब जो तीसरा इसमें सबसे जो अच्छा पॉइंट या बड़ा पॉइंट जो हमें देखना चाहिए वो आता है इसका यूजेज।
जी, हाँ जी,
तो Siacoin की जब हम बात करते हैं तो सिया जो है एक decentralised cloud storage provider system है।
जी,
अब क्लाउड स्टोरेज क्या होता है? क्लाउड स्टोरेज एक डेटा स्टोर करने के लिए, एक तो आप अपने कंप्यूटर पे अपना डेटा को स्टोर कर सकते हैं और अब मान लीजिए आपका कंप्यूटर जो है वो करप्ट हो जाता है या कुछ और हो जाता है उसको, या वो आप डाटा को लॉस कर देते हैं, तो उसका नुकसान हो जाता है।
जी, हम्म हम्म।
तो आजकल एक नया सिस्टम चला हुआ है जो पिछले कुछ सालों से चलन में है, क्लाउड स्टोरेज जिसे हम बोलते हैं।
जी। हम्म।
तो यहाँ जो आपका डेटा है वो एक जो अलग अलग बहुत सारे सर्वर बने होते हैं वहाँ पे आपका डेटा को स्टोर कर दिया जाता है, क्लाउड सिस्टम जी।
जी। लाइक क्लाउड सिस्टम है। हाँ।
तो वहाँ जो आपका डेटा जो है वो स्टोर कर दिया जाता है और जो इसको स्टोर करते हैं उसको होस्ट बोला जाता है, होस्ट कंपनी उसको हम बोलते हैं कि ये होस्ट कंपनी है।
हम्म। जी।
अब जैसे siacoin जो है वो एक होस्ट कंपनी है जी।
होस्ट कंपनी है।
तो उस हिसाब से जब हम देखते हैं तो जो इसका एक बहुत अच्छा यूजेज यहाँ बन रहा है कि siacoin जो है एक क्लाउड स्टोरेज जो है प्रोवाइड करता है, डिसेंट्रलाइज्ड क्लाउड स्टोरेज प्रोवाइड करता है।
हम्म। जी। हम्म। जी जी
लेकिन यहाँ साथ के साथ पुरुषोत्तम जी हमें ये भी समझना पड़ेगा कि जब हम क्लाउड स्टोरेज की बात करते हैं तो यहाँ पे ऑलरेडी गूगल और माइक्रोसॉफ्ट जैसे बड़े जायंट हैं जो इस फील्ड में ऑलरेडी काम कर रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म। हाँ जी। जी जी।
तो कहीं ना कहीं सिया जो सिस्टम है, सिया जो कंपनी है या सिया जो कॉइन है, उनको हेड ऑन इन बड़े जायंट से फाइट करना पड़ेगा, जो कि कहीं ना कहीं इसके लिए एक परेशानी का सबब आने वाले टाइम में बन सकता है।
हाँ जी। करना पड़ेगा। जी हाँ। जी हाँ। हम्म।
क्योंकि ये जो दो बड़े नाम हैं वो इतना ज़्यादा उनके पास मार्केट कैपिटलाइजेशन और पैसा है कि वो इस फील्ड में जल्दी जल्दी किसी और को आने देंगे नहीं।
हम्म। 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 देंगे नहीं।
तो यहाँ मैं siacoin के लिए थोड़ा सा आने वाले समय में मुसीबत को देखता हूँ जी।
हम्म। जी हाँ।
तो उस हिसाब से जब हम इसको देखते हैं शॉर्ट टर्म में देखिए प्राइस में फ्लक्चुएशन हो सकती है, बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है।
जी जी जी।
लेकिन जब हम लॉन्ग टर्म की बात करते हैं तो जहां इसका कंपटीशन गूगल और माइक्रोसॉफ्ट जैसी एक बड़ी कंपनियों के साथ बैठता है तो वहाँ मेरे को थोड़ा सा इसमें दिक्कत नज़र आने लग जाता है।
हम्म। जी। हाँ हाँ हाँ।
अब हम इसका पुरुषोत्तम जी प्राइस को भी डिस्कस कर लेते हैं।
जरूर जरूर सर। हाँ।
आज जो रिसेंट में जो इसका जो प्राइस चल रहा है वो यूएस डॉलर में 0.0198 है और यही INR में अगर हम बात करें तो 1.57 या 1.5 रुपये के आसपास siacoin बैठ रहा है।
जी जी जी। हाँ जी। जरूर जरूर।
लेकिन अब जब मैं इसकी लॉन्ग टर्म में बात करता हूँ तो मैं इसमें ज़्यादा बिलीव नहीं कर पा रहा हूँ ड्यू टू इसकी जो ये यूजेज है और जो इसका जो कंपटीशन है।
हम्म। जी। यूजेस है। हम्म।
अगर आने वाले समय में इसमें कुछ और अगर ये यूजेज ऐड कर पाते हैं जो यूनिक होंगी तो हो सकता है ये आगे लॉन्ग टर्म में अच्छा ग्रो कर पाए।
जी जी। कर पाए।
लेकिन हाल फिलहाल की अगर हम बात करें तो मैं इसमें ज़्यादा फेथ नहीं बना पा रहा हूँ।
हाँ हाँ हाँ।
तो उस हिसाब से मैं इसका प्रेडिक्टेड प्राइस भी डिस्कस करने का मेरे को कोई ज़्यादा फ़ायदा नज़र आता नहीं है।
जी जी। जी जी।
और हमारे जो मित्र अगर इसमें ऑलरेडी कुछ इन्वेस्टेड हैं तो देखिए शॉर्ट टर्म में इसमें प्राइस में फ्लक्चुएशन हो सकता है, तो आप उसका फ़ायदा ले सकते हैं।
जी।
लेकिन अगर आप कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग की जब बात करते हैं तो मेरा इसमें ज़्यादा फेथ नहीं बन पा रहा है।
जी जी
बाकी आप अपना रिसर्च भी कर सकते हैं।
जी।
जी पुरुषोत्तम जी।
सर, तो जैसा कि आपने बताया कि ये जो मार्केट है, क्लाउड सिस्टम जो है, क्लाउड स्टोरेज की जब बात हम करते हैं तो Siacoin अपने आप को इधर लॉन्च किया है, लेकिन यहाँ बड़े बड़े कंपटीटर्स हैं इनके साथ, गूगल या माइक्रोसॉफ्ट की बात कर लें तो वो ऑलरेडी ऐसा मार्केट बना रखे हैं, ऐसे इनके कस्टमर्स इतने बड़े पैमाने पे हैं कि इनको एक लॉन्ग टर्म बेसिस पर देखा जाए तो बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ सकता है।
जी जी करना पड़ सकता है जी,
तो अगर जैसा कि आपने बताया कि फ्यूचर पॉइंट व्यू से जो कस्टमर इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए ये सही नहीं हो सकता है, और जो व्यक्ति इसमें ऑलरेडी इन्वेस्ट कर रखे हैं, जो इन्वेस्टर्स इनमें हाँ कर सकते हैं।
वो शॉर्ट टर्म फ्लक्चुएशन का इंतजार कर सकते हैं, वो होगा इसमें, लेकिन लॉन्ग टर्म में मेरे को इसमें अभी ग्रोथ का कोई मतलब ज़्यादा चांस लॉन्ग टर्म में नहीं दिख रहा है।
जी जी। जी जी।
शॉर्ट टर्म में fluctuations will be there.
Okay sir, तो जैसा कि बताया कि शॉर्ट टर्म में फ्लक्चुएशन देखा जा सकता है, तो कस्टमर सही समय देख के यहाँ से एक अच्छा इनकम बना के वो निकलने का भी सोच सकते हैं।
ji एग्जिट कर सकते हैं। जी जी
तो सर, आपने हमारे दर्शकों को बताया कि किस प्रकार से ये जो कॉइन है Siacoin, इसके क्या क्या नुकसान हो सकते हैं और क्या क्या फायदे हैं और क्या यूजेज हैं।
जी
तो सब मिलाकर हमने आज इस वीडियोस में चर्चा किया, और मैं आपको बता दूं कि लगातार हमारे वीडियोस के साथ बने रहने के लिए आप देखते रहिए हमारे इस कार्यक्रम को। इस तरह के कार्यक्रम लगातार हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। आज के वीडियोस में बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। सर, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। कल फिर मिलेंगे एक नए विषय पर नए मुद्दे के साथ।
धन्यवाद दर्शकों।
बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।